नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखेंगे Israel और गाजा पट्टी में एक्चुअली में जो हिंसा चल रही है, जहां पर Israel ने Hamas के ऊपर बमबारी कर रही है, उसको हम लोग एनालाइज करने की कोशिश करेंगे और इसको रिलेट करेंगे Geography Optional के कुछ कुछ टॉपिक से। पॉपुलेशन Geography का टॉपिक और Regional Planning का टॉपिक से हम लोग डिस्कस इसको जोड़ना चाहेंगे। चलो शुरुआत करते हैं, एक एक करके देखते हैं, ऑटोमेटिकली चीजें धीरे धीरे समझ में आ सकेगी, राइट। इशू क्या चल रहा है अभी एक्चुअली में? एक्चुअली में इशू यह है that Israel जो है गाजा के ऊपर काफी ज्यादा बमबारी कर रहा है। अच्छा, गाजा कहाँ है, वेस्ट बैंक क्या है, Israel क्या है, इसका चलो अच्छे से एनालाइज करते हैं, राइट। बट अभी के लिए दो मिनट के लिए जान के रखिए, Israel Gaza के ऊपर बहुत ही ज्यादा बमबारी कर रहा है, राइट। और मेन जो ये इस इनिशियल जो स्टार्ट हुआ ना, ये जो झगड़ा, ये जो लड़ाई स्टार्ट हुआ, ये जो इशू कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ है, वो है अल अक्सा मॉस्क को लेकर। ना सवाल होता है यार अल अक्सा में अचानक से क्या हो गया, थोड़ा सा हम लोग आपको रिवाइंड करने की कोशिश करेंगे। देखो क्या हुआ ना, पहले Israel के सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया that eastern Jerusalem में जो ये जगह है ना, जिसको कहता है शेख जर्राह, ठीक है, ये देख रहे हो, ये ईस्टर्न जेरूसलम हुआ, ये ईस्टर्न पार्ट ऑफ जेरूसलम में ये वाला रीजन है शेख जर्राह। तो Israel के सुप्रीम कोर्ट ने बोला दैट देखो भैया, शेख जर्रा जो है ये अगर पास्ट में हिस्ट्री देखोगे तो यह यहूदी लोग का है, राइट। तो आप जितने सारे अरब्स हैं यहाँ पर वो खाली करके पीछे हट जाओ, अपना फिलिस्तीन में चले जाओ, है ना। तो अब यहाँ के लोग जो है पत्थर लेकर आ गए, है ना। आप सोचिएगा यार पत्थर क्यों अचानक से, अभी तो हम लोगों ने डिस्कस किया दैट बमबारी चल रही है आपस में, रॉकेट भी तो मार सकते थे। देखो क्या है ना, पहले इसका हिस्ट्री देखने की कोशिश करो, फिर से मैं रिवाइंड करूंगा, राइट। ये देखो, ये जो है ना 1946 का पैलेस्टीन, ये ग्रीन वाला पैलेस्टीन है और व्हाइट वाला जो है ये Israel था तब का समय का, ठीक है। फिर यूनाइटेड नेशंस ने एक प्लान जारी किया 1947 में, जब Israel का ये व्हाइट पोर्शन दे दिया गया, राइट। उसके बाद पैलेस्टीन को ये वाला पोर्शन दे दिया गया, ठीक है। अभी 1967 में देखो Israel जो है धीरे धीरे कब्जा मार मार के मार मार के मार मार के कितना बड़ा कर लिया अपना टेरिटरी को, ठीक है। अब देखो यहां पर कहीं ना कहीं आप यूनाइटेड नेशंस का भी गलती बोल सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसको देखो, ये वाला पोर्शन को देखो, इतना छोटा सा गैप अगर दिया है, इसका मतलब क्या इनडायरेक्टली आप Israel को बोल ही रहे हो ना दैट वहां पे कब्जा मार लो। यहाँ पे अगर इतना छोटा सा गैप दिया है <coughs> इसका मतलब क्या आप इनडायरेक्टली बोल ही रहे हो दैट उसको कब्जा मार लो, समझ रहे हो बात। तो कहीं ना कहीं यूनाइटेड नेशंस का भी पार्शियलिटी यहां से क्लियरली दिख रहा है, है ना। बट एनीवेज Israel, लेकिन ये यहाँ पे ये हमें देखना पड़ेगा दैट Israel का पावर कितना है भाई, है ना। Israel से जब भी किसी ने भी झगड़ा किया है, Israel ने उसको मुंह की मारी है, पकड़ के पछाड़ दिया है, काइंड ऑफ धोबी पछाड़ मारा है।
1967 में देखो Israel कितना बड़ा हो गया। अभी रिसेंटली फेज तो देखो ये क्या हो गया, गाजा पट्टी भी छोटा हो गया ऑलमोस्ट, राइट। और Israel तो देखो एकदम, मतलब पैलेस्टीन तो देखो टूट टूट सा गया है। मतलब यहाँ पर अगर आप चलोगे ना तो यहाँ पे Israel पहले आएगा, फिर छोटा सा गाजा पट्टी आएगा, फिर आगे में बढ़ोगे थोड़ा एक किलोमीटर Israel आ जाएगा, फिर गाजा पट्टी, फिर Israel, फिर वेस्ट बैंक, सॉरी मतलब पैलेस्टीन, है ना। तो ऐसा है, समझ लो बात। अब वही चीज यहाँ पे बता रहा हूं दैट ये देखो इन्होंने जो Israel की जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ना इनको पीछे हटने, अब ये लोगों ने क्या किया यहां पर एक चीज लेकिन मैंने आपको बोलना भूल गया दैट यहां पर लेकिन Israel इंश्योर करती है दैट फिलिस्तीन, दैट ये वाला पैलेस्टीन पार्ट और इसको गाजा पट्टी कहते हैं, ठीक है। तो पैलेस्टीन पार्ट में किसी कोई भी हथियार नहीं रख सकता, ये फिलिस्तीन ने इंश्योर किया हुआ है, राइट। बट वो चीज जो है यहां पर फिलिस्तीन मतलब Israel जो है उतना ज्यादा कवरेज नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि इधर से जो है ना ईरान आपका जाके इजिप्ट के रास्ते से इन लोग को हथियार प्रोवाइड करवाता है। एक टेररिस्ट फैक्शन है जिसको कहते हैं Hamas. जी हाँ दोस्तों, यह एक टेररिस्ट फैक्शन है Hamas, जो क्या इस गाजा पट्टी को रूल करती है, राइट। भले ही गाजा पट्टी के लोगों के लिए वो टेररिस्ट फैक्शन नहीं है, बट दुनिया के लिए वो टेररिज्म, क्योंकि they do the act of terrorism, right. समझ गए बात, है ना। तो यही चीज है। अब यहां पर जैसे कि मैंने बोला दैट यहां के लोगों को हथियार रखना अलाउ बिल्कुल नहीं है, बट यहां के लोग जो है हथियार आराम से रख सकते हैं, वो भी with the help of Iran का हेल्प, जो कि ईरान जो है इधर से काफी ज्यादा हथियार पहुंचाती है थ्रू इजिप्ट वे, ठीक है, और वहां पर Hamas के लोगों को, ठीक है। अब देखो, अब अगर ये इन लोगों से अगर विद्रोह करोगे, बोलोगे दैट आप भाई तुम अपना सिटी से भागो, तो ये लोग तो इनके पास हथियार तो नहीं है वेस्ट बैंक के पास, तो ये लोग क्या करेंगे, पत्थर से मारेंगे ना। तो ये लोग पत्थरबाजी करने लगे ईरान के फोर्सेस के ऊपर, क्योंकि ईरान के फोर्सेस वहां पे पहुंच गई थी। अब ईरान के फोर्सेस के ऊपर पत्थरबाजी करने लगे, है ना, और जाके छुप गए कहां पर, अल अक्सा मॉस्क पर। इनको लगा अरे भाई ये तो मॉस्क है। इनफैक्ट यह जो है ना मुस्लिम लोगों का थर्ड सबसे ज्यादा रिलीजियस प्लेस है, राइट। तो इन लोग को लगा रिलीजियस प्लेस में घुसेंगे तो कोई थोड़ा ना Israel के फोर्सेस घुसेगी, बट Israel की फोर्सेस ने बिल्कुल अपोजिट किया। इन लोगों ने इसके भीतर में घुस के जो जो पत्थरबाजी कर रहे थे उसको घसीट के बाहर निकाला, राइट। कुछ कुछ बेसिकली गैस मतलब बंदूक भी चला था इसके भीतर, ठीक है। अब ये चीज गुस्सा आ गया Hamas को, है ना। अब Hamas कहाँ एक्टिव है, गाजा पट्टी में। तो ये जो है ना Hamas ने बमबारी करना स्टार्ट कर दिया, दैट इज मिसाइल्स दागना स्टार्ट कर दिया Israel के ऊपर। अब Israel भी ऐस, Israel का मेन मेन यहाँ पे तेल अवीव मेन मेन शहर जो है ना इस रीजन में, ठीक है। अब छोटा सा तो लैंड है यार, है ना, इनफैक्ट हमारा बिहार भी इससे बहुत बड़ा है, है ना। Israel बहुत छोटा जगह है, है ना। तो वहां पे आप खुद सोचिए अराउंड 91 लाख के आसपास लोग रहते हैं उतने छोटे जगह पे, है ना। तो ऑब्वियस सा बात है दैट उतना ओपन फील्ड तो नहीं होगा इनके पास, है ना। तो इसीलिए जो है ना मेन मेन शहरों के ऊपर इन्होंने मिसाइल दागना स्टार्ट कर दिया। देखो अब यहां पे क्या होना चाहिए था दैट यहां पे मिसाइल्स नहीं दाग कर बातचीत से उनको कंप्लेन करना चाहिए था यूएन के ऊपर, उसके बाद चीजें करते। बट इन्होंने ऐसा काम किया जो कि कोई भी देश बिल्कुल सह नहीं पाएगा। आप खुद ही सोचो ना, कल को अगर पाकिस्तान के ऊपर इंडिया, सॉरी इंडिया के ऊपर पाकिस्तान से अचानक से अगर बमबारी आने लगे तो क्या गवर्नमेंट क्या रेजिस्ट नहीं करेगी क्या, है ना? आ, हम लोग क्या रिवर्ट एक्शन नहीं लेंगे क्या? आप खुद सोचो, ये नॉर्मल, ठीक है। अच्छा, अब आपको लगेगा दैट कुछ लोग गाजा पट्टी का सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ इंडिया से Israel का सपोर्ट कर रहे हैं। देखो एक्चुअली सब कोई सपोर्ट कर रहा है, नौ मतलब मासूम लोगों का जो जान जा रहा है, औरतें, you know बच्चे, मासूम लोग जो मर रहे हैं, उनका सब कोई कंडेम कर रहा है, राइट। बट कहीं ना कहीं ये आपको एक्ट देखना पड़ेगा जिन जो कि Hamas ने किया है, वो उन्होंने सीधा मिसाइल दागा है, ठीक है। अब मिसाइल दागोगे तो ऐसे बैठे थोड़े बैठेगा थोड़ा ना Israel, वो भी है ना, Israel का तो हिस्ट्री है भाई, जितना सारा वॉर हुआ है उन्होंने कब्जा कब्जाते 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 इनको खाली कर दिया है, राइट। अभी Israel क्या कर रही है, इनके शहरों के ऊपर जो मेन मेन Hamas का टारगेट्स है, जहां से उनको लगता है दैट Hamas ग्रुप स्टार मतलब वहां से एक्टिव है, वो बिल्डिंग्स को गिरा दे रही है। अब वो आप खुद सोचो, आप यहाँ पे भी कुछ कुछ बड़े बड़े स्काई स्क्रैपर्स है, स्काई स्क्रैपर्स तो नहीं बोलेंगे, बिल्डिंग बोलेंगे, तीन मन, दस मंजिला है ना, तेरह मंजिला बिल्डिंग, तो उनको गिरा दे रही है। अब यहाँ पर भी क्या है ना, एक बिल्डिंग यहाँ पर है तो दूसरा बिल्डिंग यहाँ पर है, सटा हुआ। अब सोचो इसमें बमबारी अगर करके गिरा रही है तो ये अगर गिरेगा तो इस बिल्डिंग में भी तो कुछ नुकसान पहुंचेगा जी, यहाँ के बिल्डिंग में जो लोग रह रहे हैं वो भी तो नुकसान पहुंच सकता है ना जी उनको, समझ रहे हो बात। तो ये जब बिल्डिंग गिर रहा है तो यहाँ के लोगों को भी मार दे रहा है, समझ रहे हो, मतलब इनडायरेक्टली, लेकिन Israel का इंटेंशन है इसी बिल्डिंग को गिराना, है ना। और यहाँ Israel एक चीज जरूर कर रही है, बिल्डिंग को गिराने से पहले एक घंटा पहले उनको फोन करके बोल दे रही है दैट ये बिल्डिंग खाली करो, है ना, ये हम लोग बिल्डिंग को ध्वस्त करने वाले हैं। तो क्या हो रहा है दैट यहाँ के लोगों को तो इन्फॉर्मेशन मिल जा रहा है, बट शायद इस बिल्डिंग के लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं मिला, और ये जब गिर रहा है तो यहाँ के बिल्डिंग को भी, के लोगों को भी नुकसान पड़ रहा है, जहां पर महिलाएं, नॉर्मल पुरुष, नॉर्मल बच्चे को भी नुकसान पड़ रहा है एंड उनकी कैजुअलिटीज भी हो रही है। तो यह एक मेजर इशू है जो क्या अभी ओवरऑल एक आईने में देखिएगा तो यह चल रहा है वेस्ट बैंक में, ठीक है, समझ गए बात, मतलब ओवरऑल इशू तो समझ गए दैट क्या है, किसका गलती है, है ना। अब आप लोग नीचे कमेंट में ये मत लिखने जाइए दैट आप किसको सपोर्ट करते हैं। देखो जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है, राइट। बट हाँ, everyone's hearts goes for the innocent people who are dying, but at the same time opposition ये भी बोल सकती है दैट uh, अगर Israel का आयरन डोम टेक्निक नहीं होता, है ना, तो Israel के ऊपर तो सारे बमबारी गिर जाते हैं, मतलब Israel तो ध्वस्त हो जाता है ना। अब क्या कर रही है Hamas, जितना भी यहाँ पे मिसाइल दाग रही है ना, उसको ऑलमोस्ट न्यूट्रलाइज कर दिया जा रहा है इनके एक टेक्नोलॉजी के द्वारा, जिसको कहते हैं आयरन डोम। बहुत ही खूबसूरत टेक्नोलॉजी है, जैसा कि आप देख ही रहे पिक्चर में, ठीक है। वो सब मतलब जितने भी मिसाइल्स आ रहे हैं हवा में, सब हवा में ही मिसाइल्स को बर्बाद कर दे रही है। मतलब एक बहुत नायाब नमूना है, है ना। इनफैक्ट आने वाले दिनों में मैं तो ये चाहता हूँ दैट इंडियन गवर्नमेंट को भी इस टाइप के नमूना जो है, मतलब इस टाइप के टेक्नोलॉजीज को अपने पास डेवलप करना चाहिए, क्योंकि we have two very huge neighbours, है ना, एक पाकिस्तान और एक चाइना, कभी भी कुछ भी हो सकता है, राइट। तो ये सब कहीं ना कहीं हथियार हमारे पास भी होना चाहिए, जिससे अगर फ्यूचर में उनके तरफ से हमारे ऊपर मिसाइल्स आए तो हम एटलीस्ट न्यूट्रलाइज कर सके, हम अपने लो, लोगों को जो है सेव कर सके। समझ रहे हो बात? तो चलो ये तो हम लोगों ने ओवरऑल समझ लिया। अब हम लोग Geography पॉइंट्स ऑफ व्यू से यहां पर क्या डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ के रीजनल एस्पेक्ट्स को हम लोग फोकस करेंगे, यहाँ के पॉपुलेशन डेमोग्राफिक एस्पेक्ट को फोकस करेंगे दोनों ही रीजन का, that is Palestine, that is फिलिस्तीन में मैं दोनों रीजन को ले रहा हूँ, राइट। यहाँ पे गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक दोनों को फिलिस्तीन में ही मैं इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है, आप समझ जाइए। और हाँ, Israel तो खैर है ही, ठीक है। कंपैरिजन अगर करोगे तो देखो ये फ्लैग है आपका फिलिस्तीन का, ये है Israel का, ये समझ जाओ, ठीक है। अच्छा, अब फिलिस्तीन में वेस्ट बैंक आता है, एक गाजा पट्टी। वेस्ट बैंक का पॉपुलेशन देखो कितना है, अराउंड 27 लाख। गाजा पट्टी का पॉपुलेशन है अराउंड 18 लाख, ठीक है। अब वेस्ट बैंक का पॉपुलेशन डेंसिटी देख लो, ये है अराउंड 469, मतलब इस रीजन में जो पर स्क्वायर किलोमीटर अराउंड 469 लोग रहते हैं। बट वहीं पर गाजा स्ट्रिप में देखो, इतना छोटा रीजन होते हुए भी अगर 18 लाख लोग रहते हैं तो इसका पॉपुलेशन डेंसिटी ऑब्वियस सा बात है ज्यादा होगा, अराउंड 5000% जो है अराउंड गाजा पट्टी में, मतलब एक किलोमीटर स्क्वायर स्क्वायर किलोमीटर के इर्द गिर्द 5000 लोग रह रहे हैं। सोचो कितना ज्यादा है, राइट। तो आप अगर एक बमबारी भी गिराते हो ना, बम अगर गिराते हो तो there is more probability that यहाँ पे कैजुअलिटीज ज्यादा हो, राइट। बट वहीं पर अगर हम एक बम अगर Israel में गिराएंगे तो क्या हो रहा है दैट यहाँ पे डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन मात्र 401 लोग है, है ना। अगर 401 ही लोग हैं तो ऑफकोर्स अगर यहाँ पे एक दो जो मिसाइल्स गिरा भी है Hamas का, तो उन्होंने ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाया। अराउंड 7 लोग मरे हैं, जिसमें एक जो है इंडियन महिला भी है जिनकी मृत्यु हुई है। एक्चुअली वो एक नर्स थी जो क्या काम कर रही थी और उनके घर के ऊपर बेसिकली वो रॉकेट गिर गया, ठीक है। तो बेसिकली ये फिगर है जो क्या बतलाता है। और Israel की अगर ओवरऑल डेमोग्राफी देखोगे तो ये अराउंड 93 लैक्स के आसपास है, 1 करोड़ भी ओवरऑल पॉपुलेशन इनका नहीं है। बट वहीं पर अगर इनका वेस्ट बैंक में अगर इनका देखें तो इनका अराउंड 45 लैक्स के आसपास पॉपुलेशन है। समझ गए बात? तो ये तो जस्ट सिर्फ पॉपुलेशन बोला है। अब मैंने ये नहीं बोला दैट यहाँ पर मुस्लिम कितने हैं, यहाँ पर क्रिश्चियंस कितने हैं, यहाँ पर मुस्लिम्स जियोज कितने हैं, ये मैंने बिल्कुल नहीं बोला है, ठीक है। अभी बोलता हूं रिलीजन के आधार पर। रिलीजन भी एक कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स है अगर आप देख लीजिएगा तो, ठीक है, क्योंकि कल्चर के अंडर ही तो ये सब आता है ना जी। तो कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स अगर देखो एज ए रिलीजन तो देखो फिलिस्तीन में मेजॉरिटी तो मुस्लिम्स है, अराउंड 90% से भी ज़्यादा, जिसमें 6% क्रिश्चियंस भी हैं वहाँ पर, और बाकी सब 3% में ड्रूज भी आ जाते हैं और भी डिफरेंट छोटे मोटे फैक्शंस आ जाते हैं, ठीक है।
और जहां तक बात है रही Israel की, तो Israel में देखो ज्यूइश तो है ही, अराउंड 74% ज्यूइश है, मुस्लिम्स भी हैं 17.8%, क्रिश्चियंस भी हैं अराउंड 2% और ड्रूज भी हैं अराउंड 1.6% और भी बाकी सब है अराउंड टोटल ओवरऑल मिलाकर 4.4%, ठीक है। तो देखो कहीं ना कहीं रिलीजियस टॉलरेंस के आधार पर हाँ यहाँ पर Israel थोड़ा आगे निकल जाता है, बट एनीवेज यहाँ तो मैं ये सब कैरेक्टरिस्टिक इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ ना जिससे क्या आने वाले जो नेक्स्ट स्लाइड्स में हम लोग पढ़ेंगे बेसिकली आपका जाके रोस्टोव्स का model of stage of growth, तो उसको और भी जस्टिफाई करने के लिए आपको आसानी होगी, राइट। तो ये आप पिक्चर से क्लियरली देख सकते हो दैट ज्यूइश पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है, मतलब अगर प्रोपोर्शनली एक ग्राफ के आधार पर अगर देखा जाए तो, ठीक है। पॉपुलेशन पिरामिड है ना, ये भी एक डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट्स के आधार पर ही ओवरऑल देखिएगा दैट पॉपुलेशन पिरामिड में हम लोग क्या देखते हैं, zero to fifteen year of age देखते हैं, है ना, sixteen year to fifty nine year of age और 60 ईयर्स के अबव, ठीक है। तो देखो zero to fifteen years age population तो आप फिलिस्तीन में ज़्यादा है, बट 16 टू 59 में जो अपर वाला एज वाला पॉपुलेशन गैप है ना, ये लेकिन कम है रिस्पेक्टिवली, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे पहुंचने के बाद या तो लोग मर जा रहे हैं या फिर न्यूट्रलाइज कर दिया जा रहा होगा एनी फॉर्म में, ठीक है। बट न्यूट्रलाइज तो नहीं, एनीवेज कहीं ना कहीं कुछ कुछ टेररिस्ट एक्टिविटीज में भी इंक्लूड हो जाते हैं, तो you know इसलिए ऐसा होता है, राइट। बट वहीं पर Israel की अगर पॉपुलेशन पिरामिड देखो तो देखो 0 टू 15 इयर्स, 16 टू 59 इयर्स और उसके अबव अगर देखोगे तो ओवरऑल कहीं ना कहीं इनके प्रोपोर्शन में ज़्यादा स्टेबल पॉपुलेशन है इनकी डेमोग्राफिक्स, है ना। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट अगर देखोगे तो देखो 1960 से 2020 में Israel का ग्रोथ रेट देखो, इसका जो स्लोप है ये रिस्पेक्टिवली ज़्यादा स्टीप है as compare to the slope of the growth population growth in Palestine, right. मतलब इनमें पॉपुलेशन जो ग्रोथ जो है वो रिस्पेक्टिवली बहुत ज़्यादा हो रहा है। पर कैपिटा इनकम देखो, ये भी मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आने वाले समय में जो Rostow's model of stage of growth discuss करना है ना, तो ये डेमोग्राफिक एट्रीब्यूट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन चीज़ों को एनालाइज करने के लिए, ठीक है। फिलिस्तीन में अराउंड यूएस डॉलर 4000 यूएस डॉलर इनका इनकम है, बट वहीं पर Israel में अराउंड 40, देख लो कितना ज़्यादा है, है ना, 10 गुना से भी ज़्यादा है भाई इन लोगों का। मतलब इनके पास पैसे ज़्यादा है, ये रिस्पेक्टिवली गरीब है, है ना। कंट्री की अगर लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखोगे फिलिस्तीन का 75 इयर्स है, बट वहीं पर आपका जाके Israel का 82 इयर्स है। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट इनमें बहुत ज़्यादा है, मतलब शायद हेल्थ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इनके पास रिस्पेक्टिवली कम है as compare to the health infrastructure that is there in आपका जाके you know Israel, ठीक है। क्योंकि देखो Israel में यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है दैट Israel में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट अराउंड 2.6 पर थाउजेंड लाइव बर्थ यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ठीक है। बट वहीं पर अगर आप फिलिस्तीन में देख लीजिएगा तो ये 14.9 जो कि रिस्पेक्टिवली ज़्यादा है, राइट। तो ये सब अगर कैरेक्टरिस्टिक्स देखोगे तो उससे ऑटोमेटिकली ओवरऑल अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा उससे हमें कहीं ना कहीं क्वालिटी ऑफ लाइफ के बारे में पता चलता है। हाँ एब्सोल्युटली भाई, क्वालिटी ऑफ लाइफ तो हमें पता चलता है, राइट। क्योंकि क्वालिटी ऑफ लाइफ अगर देखोगे तो क्या वहां पर लोगों के पास पैसे ज़्यादा है तो ऑफकोर्स यार बिल्डिंग्स भी ज़्यादा है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, तो बिल्डिंग्स देखो बिल्डिंग ज़्यादा है, है ना। तो इससे क्या समझ में आ रहा है। और वहीं पर अगर आप गाजा में देख लोगे तो गाजा में देखो क्या है यहाँ पे दिया हुआ है दैट ऐसे जो जो भी मतलब घर वर भी है तो थोड़े पुराने ज़माने टाइप्स लग रहे हैं, यहाँ पर देखो एकदम हाई फाई टाइप का घर वर लग रहा है, ठीक है। तो इससे क्लियरली हमें समझ रहा है दैट हाँ क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है ना यहाँ पे गाजा पट्टी में जो है रिस्पेक्टिवली कम है, राइट। गाजा पट्टी की ओवरऑल फिलिस्तीन की भी अगर बात करें, चलो इसमें भी अच्छे से समझाता हूँ कैसे इनका क्वालिटी ऑफ लाइफ ज़्यादा है। देखो ये जो है ना यहाँ पर जो नेवी है ये बेसिकली Israel की है, चारों देखो इस तरफ से नेवी Israel की है, इस तरफ से चारों, इस तरफ से Israel है, राइट। इस तरफ से छोटा सा पोर्शन उनको इजिप्ट के थ्रू मिला हुआ है जहां से you know इनको बेसिकली हथियार सप्लाई होता है, ठीक है। तो ऑब्वियस बात है, देखो चारों तरफ से तो इन्होंने घेर के रखा है, तो इनको सांस लेना का भी मौका इनको नहीं छोड़ा है बेसिकली गाजा पट्टी के लोगों को, ठीक है। अच्छा, जहां तक बात हुआ दैट इनको एक्सपोर्ट इंपोर्ट उनमें भी जो है रेगुलेशन होता है बेसिकली Israel के लोग, मतलब Israel की गवर्नमेंट ही जो चाहे वही रेगुलेट करती है। ऊपर से अगर वेस्ट बैंक में देखो तो वेस्ट बैंक में भी अगर आपको कंस्ट्रक्शन करना हो, कोई अगर फिलिस्तीनी अगर कंस्ट्रक्शन करना चाहता है तो उनको Israel गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ता है, मतलब सब कुछ, मतलब यहाँ के तो लोगों का मतलब जीना हराम करके रखा है Israel वालों ने, ठीक है। तो ये बेसिकली सिचुएशंस है जो कि एग्जिस्ट कर रही है। तो आप सोचो ना, इनका अगर जीना हराम है मतलब इनका क्वालिटी ऑफ लाइफ तो ऑब्वियस सा बात है यार बहुत कम होगा, राइट। बट सवाल होता है दैट इस फिलिस्तीन का जो ये दो पार्ट है, गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक, इस दोनों में किन का क्वालिटी ऑफ लाइफ रिस्पेक्टिवली ज्यादा डिग्रेडेड है, तो वो है इनका quality of life, that is Gaza पट्टी के लोगों का। क्योंकि यहाँ पर क्या है ना दैट यहाँ पर लोग रिस्पेक्टिवली मिल बांट के रहते हैं, यहाँ के जो लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट भी करना पड़ता है तो फिलिस्तीन के जो बिजनेसमैन के अंडर ही एम्प्लॉयमेंट करना पड़ता है, समझ लो बात। तो इनका अपना कुछ छूट छाट नहीं दिया हुआ है, तो एनीवेज इसीलिए रिस्पेक्टिवली क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ज़्यादा बदतर है। अब सवाल होता यह होता है that Rostow's model of stages of growth जो हम लोगों ने पढ़ा है उसके आधार पर Israel को हम लोग किस कैटेगरी में रखेंगे और फिलिस्तीन को हम लोग किस कैटेगरी में रखेंगे। तो देखो फिलिस्तीन की नो डाउट, मतलब Israel का नो डाउट यार, आप जो भी कंडीशंस अगर देख लोगे, पहले इस फिलिस्तीन का बात करते हैं, ठीक है। अच्छा आप खुद बोलिए फिलिस्तीन को किस कैटेगराइजेशन में रखा जाना चाहिए, ठीक है। इसमें वेरियस Stages of Growth है जिसमें एक भी कोई भी सोसाइटी अगर देखोगे, कोई भी रीजन एज अ होल अगर देखोगे, ट्रेडिशनल सोसाइटी से गुजरती है, pre condition of take off, take off, drive to maturity and mass consumption वाली सोसाइटी से गुजरती है। ये सब तो हम लोगों ने, खैर आप लोगों ने पहले ही हम लोगों ने पढ़ा दिया था मॉडल्स इन human geography वाले चैप्टर में। अगर अगेन अगर ऐसा क्लासेस अगर आपको चाहिए, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो क्यों पढ़े हो चक्कर में भाई, कोई नहीं है टक्कर में। आइए ज्वाइन कीजिए, हमारे नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक क्लियरली दिया हुआ है, स्मार्ट रैंकर्स ऐप को डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से। तो वहां पे अगर सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं आप, अगेन दोनों कोर्सेज का सब्सक्रिप्शन आपको अवेलेबल है, राइट, English और बाइलिंगुअल दोनों कोर्सेज अवेलेबल है। जो भी कोर्सेज आप चाहे उन्हीं का सब्सक्रिप्शन अटेंड करके ये सारे लेसन भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो एनीवेज अगर बात करें ट्रेडिशनल सोसाइटी का, तो ट्रेडिशनल सोसाइटी में देखो कैसा सोसाइटी होता है, वैसा सोसाइटी हम लोगों ने यूजुअली पढ़ा है जहां पर मतलब इकोनॉमिक सेटअप काफ़ी ज़्यादा प्रिमिटिव होती है, मतलब मॉडर्न टेक्नोलॉजी ज़्यादा है नहीं, ज़्यादातर लोग सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर में रहते हैं, बार्टर सिस्टम प्रिवेल करती है। तो अगेन बार्टर सिस्टम तो प्रिवेल यहाँ पर करती नहीं है बिल्कुल, मतलब आपका जाके गाजा पट्टी में या फिर वहाँ पर बार्टर सिस्टम तो नहीं, हाँ करेंसी सिस्टम ज़रूर प्रिवेल करती है, बट बार्टर सिस्टम स्टिल नहीं प्रिवेल करता है। ऐसा भी होता है ना दैट ट्रेडिशनल सोसाइटी में जो भी हम लोगों ने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ा है, ऐसा जरूरी नहीं है दैट सारा कैरेक्टरिस्टिक्स हो, कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी हो सकते हैं, जैसे मिनिमम इनकम, जी हाँ इन लोगों का मिनिमम इनकम है, राइट। नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज करते हैं क्योंकि ज्यादातर रिलीजियस रिचुअल्स में बिलीव करते हैं, जी हाँ ये लोग भी क्योंकि मुस्लिम पॉपुलेशन है and they are maximum Sunni Muslims है, राइट। और यहाँ पर क्योंकि ज़्यादातर डेवलप नहीं है, डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए they are more or less incline to these religious rituals, right. मतलब ज़्यादातर जो है ना, मतलब ट्रेड भी होता है तो लोकली ही होता है, है ना। और नो डाउट पॉलिटिकल भी अगर देख लीजिएगा तो भी हम लोगों ने ट्रेडिशनल सोसाइटी वाले फेज में पढ़ा था दैट उसको हम लोग एज अ नेशन बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर सेम कल्चर के लोग रह रहे हैं तो ऑफकोर्स यार उसका तो नेशन ही ना कॉनोटेशन है। तो देखो कुछ कुछ है जहां पर आप बोल सकते हैं ट्रेडिशनल सोसाइटी से गुजरती है, बट हाँ एक एस्पेक्ट जरूर है जहां पर आप ट्रेडिशनल सोसाइटीज को नहीं बोल सकते हो, क्योंकि देखो एज सच बार्टर सिस्टम तो प्रिवेल नहीं करता है और उतना भी मिनिमम इनकम नहीं है, क्योंकि क्या है ना दैट अभी जो है बहुत सारे फिलान्थ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इनके मदद करती है, ओआईसी से मदद जाता है इनको, ठीक है, यूएसए से मदद आता है, राइट, ओवरऑल यूनाइटेड नेशन से मदद आता है, ठीक है। तो ट्रेडिशनल सोसाइटी तो हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकते हैं, बट हाँ कुछ कुछ ऐसे रीजन जरूर है जो कि ट्रेडिशनल सोसाइटी से गुजर रहे हैं, राइट। अब हम लोग बात करेंगे अगर pre condition to take off, pre condition to take off की अगर ज्यादातर बात करें तो देखो वहां पर हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था दैट मिडिल क्लास पीपल जो है ज्यादातर है, वहां पर टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट धीरे धीरे हो रहा है, धीरे धीरे लोग प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट में बिलीव कर रहे हैं, कमर्शियलाइज मतलब कहीं ना कहीं इंक्रीज प्रोडक्टिविटी जो क्या पहले पिछले दैट इज ट्रेडिशनल सोसाइटी में ज़्यादा नहीं थी वो अभी ज़्यादा बढ़ रही है, ठीक है। तो हाँ ये सब चीज़ें आप ज़रूर बोल सकते हो दैट हाँ ये सब चीज़ें हमें ज़रूर फिलिस्तीन में दिख रहा है, राइट। तो इसीलिए हम लोग फिलिस्तीन को कहीं ना कहीं pre condition to take off stage में रख सकते हैं, बट पहले टेक ऑफ स्टेज भी तो देख ले दैट टेक ऑफ स्टेज है क्या, उसके बाद ना आप कंपैरिजन कर पाओगे दैट हाँ भैया किस रीजन में फिलिस्तीन को रखा जा सकता है, राइट। तो टेक ऑफ स्टेज में देखो हम लोगों ने कुछ ज्यादा पढ़ा था दैट इज इकोनॉमिक ग्रोथ जो क्या पहले pre condition to take off stage है उससे ज्यादा मोमेंटम पकड़ लेता है, राइट। और टेक ऑफ स्टेज जो है usually twenty to thirty years after the attainment of pre condition to take off stage वो अटेन किया जाता है। बट आप खुद सोचिए ना, अभी तो इनके ऊपर बमबारी गिर रही है जी, है ना, मतलब बमबारी गिर रही है, मतलब अगर झगड़ा हो रहा है, लड़ाई हो रही है, लड़ाई हो रही है मतलब ऑब्वियस सा बात है कोई भी देश जो है और पीछे चला जाता है।
लड़ाई से कोई भी देश आगे नहीं जाता है, भले ही आप लड़ोगे तो पीछे ही जाओगे, क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा खर्चा हो रहा है ना जी, मतलब बम खरीदने में खर्चा हो जा रहा है। अब वही बम, एक एक बम चार पाँच हज़ार डॉलर का है, जो क्या मतलब गाजा पट्टी से Hamas छोड़ रही है। वही चार पाँच हज़ार डॉलर को अगर आप आ, कोई बच्चों का एडुकेशन में खर्चा कर देते तो अब बच्चा कितना एडुकेटेड हो जाता, ठीक है। तो अगेन ये सब तो खैर अब उनको कौन समझाए यार, है ना। एनीवेज, तो ये प्री कंडीशन मतलब टेक ऑफ स्टेज में जो है कहीं ना कहीं पहुंची तो थी, बट अगेन अभी लड़ाई झगड़ा के कारण कहीं ना कहीं हम फिर से बोल सकते हैं दैट हाँ भैया वो लोग they have been drag back into this pre condition to take off वाला स्टेज, राइट। बट वहीं पर अगर आप Israel की बात करो तो भैया literally yes they are self sufficient from every aspect. पैसे भी देख लो, आ, मतलब बहुत ज़्यादा है, राइट। क्वालिटी ऑफ लाइफ भी देख लो, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी देख लो, देख रहे हो कितने बड़े बड़े इमारतें हैं, हम लोगों ने तो देखा ही, ठीक है। तो अगेन इनका जो standard of living respectively better है। तो ऐसे हम लोग एनालाइज कर सकते हैं दैट कैसे उस रीजन में जो टेंशन चल रही है उस टेंशन को लेकर हम लोगों ने Geography Optionals के एक टॉपिक से रिलेशंस करने की कोशिश की। आशा करता हूं दैट इस वाला ये वाला सीरीज आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो पहले एक रिक्वेस्ट है यार, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, है ना, कोई एक दोस्त के साथ शेयर कर दो दैट हाँ, क्योंकि उनको पता लगना चाहिए ना दैट Geography Optional में भी ये इनिशिएटिव चल रहा है। अगर Geography Optional के स्टूडेंट्स है तो ठीक है, बस वो शेयर कर दो, that is more than enough, है ना। और सब्सक्रिप्शन जरूर ले ले, मतलब यहाँ पे सब्सक्राइब कर लेना इस यूट्यूब चैनल को। सब्सक्राइब करोगे तो ही आने वाले जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, ठीक है। सो एनीवेज गाइस, आज के क्लास को यहीं पे रैप अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you for listening to the whole video. Thank you very much guys, thank you very much.